पर्यावरण भूगोल में हम लोगों ने पर्यावरण, पारिस्थितिकी और पारिस्थितिक तंत्र की परिभाषा सीखा, पारिस्थितिक तंत्र की संरचना के बारे में भी सीखा और आज आइए हम लोग पारिस्थितिक तंत्र के प्रकार सीखते हैं। types of ecosystem, पारिस्थितिक तंत्र के प्रकार। हम यदि अपने इस पृथ्वी पर या ग्लोब पर देखें तो विभिन्न प्रकार की पारिस्थितिक तंत्र मिलते हैं और उनको हम सामान्य रूप से जलवायु और वनस्पति प्रदेशों के आधार पर विभाजित करते हैं, जैसे स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र और जलीय पारिस्थितिक तंत्र। स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र में जलवायु और वनस्पति पेटियों के आधार पर विभाजन किया जाता है, जैसे भूमध्य रेखीय जलवायु पारिस्थितिक तंत्र, उसके उत्तर में समाना पारिस्थितिक तंत्र और उसके उत्तर में उष्ण मरुस्थलीय, फिर महाद्वीप के पूरब में मानसूनी पारिस्थितिक तंत्र। आप यदि ध्यान दें तो भूमध्य रेखीय पारिस्थितिक तंत्र में एक विशेष प्रकार का पादप समुदाय मिलता है, जो किसी पारिस्थितिक तंत्र के फूड पिरामिड का या ट्रॉफिक लेवल का निचला स्तर होता है। उस पर आश्रित रहने वाले कुछ तृणभक्षी होते हैं, उन पर आश्रित रहने वाले कुछ मांसाहारी होते हैं और उसके ऊपर आश्रित रहने वाले कुछ सर्वभक्षी होते हैं। इस तरह से भूमध्य रेखीय पारिस्थितिक तंत्र का नामकरण जलवायु, लेकिन विशेष रूप से वहाँ के वनस्पति और जीव के आधार पर किया जा सकता है। इस प्रकार विश्व में स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र में भूमध्य रेखीय जलवायु सदाबहार वर्षा वन पारिस्थितिक तंत्र से प्रारंभ कर और हम पोलर रीजन के टुंड्रा पारिस्थितिक तंत्र की बात करते हैं। आइए हम देखते हैं कि पारिस्थितिक तंत्र का विभाजन कितने टाइप से किया जाता है। पहले हम terrestrial ecosystem का मतलब स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र की चर्चा करते हैं, जो स्थल मंडल पर मिलते हैं। लेकिन हमारे पृथ्वी के अधिकांश क्षेत्र पर तो जल है, इसीलिए जलीय पारिस्थितिक तंत्र या aquatic ecosystem एक प्रकार है पारिस्थितिक तंत्र का, जो विशेष रूप से महासागर, सागर और अन्य जलराशियों में मिलता है। अब हम देखते हैं कि स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र में भी दो आधार है वर्गीकरण का। पहला है क्लाइमेट बेस्ड ecosystem, जैसा कि हम लोग अभी चर्चा किए कि भूमध्य रेखीय सदाबहार वर्षा वन पारिस्थितिक तंत्र से और टुंड्रा पारिस्थितिक तंत्र उसका टाइप होता है। और इसी तरह से भूमध्य रेखीय सदाबहार वर्षा पारिस्थितिकी या इकोलॉजी से लेकर और टुंड्रा इकोलॉजी तक भी इकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन या पारिस्थितिक वर्गीकरण किया जाता है। इसमें हम लोग यदि इस मॉडल को देखें तो यहाँ पर भूमध्य रेखा है और भूमध्य रेखा पर ecosystem जो मिलता है वह हुआ इक्वेटोरियल एवरग्रीन forest ecosystem. यह भूमध्य रेखा से 10 डिग्री उत्तर और 10 डिग्री दक्षिण के बीच मिलता है, लेकिन इसके उत्तर जाने पर फिर 20 डिग्री पर 20 डिग्री उत्तर तक सवाना ecosystem मिलता है, जो कि ग्रासलैंड घास क्षेत्र का पारिस्थितिक तंत्र है। उसके पुनः उत्तर जाने पर महाद्वीपों के पश्चिम में 20 डिग्री से 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच उष्ण मरुस्थलीय पारिस्थितिक तंत्र मिलता है और महाद्वीप के पूरब में उन्हीं अक्षांशों के बीच मानसून डेसिडुअस forest ecosystem मिलता है। फिर इसके उत्तर जाने पर लगभग 35 से 45 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच महाद्वीप के पश्चिम में मेडिटेरेनियन ecosystem या भूमध्य सागरीय पारिस्थितिक तंत्र मिलता है। उन्हीं अक्षांशों के बीच मध्य महाद्वीपीय क्षेत्र में मिड कॉन्टिनेंटल ecosystem है और उन्हीं अक्षांशों के बीच महाद्वीपों के पूर्वी भाग में चाइना टाइप ecosystem मिलता है। और इसके उत्तर जाने पर पुनः 60 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक मिक्स्ड forest ecosystem मिश्रित वन पारिस्थितिक तंत्र मिलता है, जहाँ पर पश्चिम यूरोप तुल्य जलवायु मिलती है और उसी के ठीक पूरब में उन्हीं अक्षांशों के बीच जहाँ वर्षा कम होती है टेम्परेट ग्रासलैंड ecosystem शीतोष्ण घास क्षेत्र पारिस्थितिक तंत्र मिलता है। फिर उत्तर 70 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक टैगा forest ecosystem मिलता है और उसके उत्तर 80 डिग्री अक्षांश तक टुंड्रा ecosystem मिलता है। जो क्रम भूमध्य रेखीय पारिस्थितिक तंत्र से उत्तर जाने पर मिल रहा है, ठीक वही क्रम भूमध्य रेखा से दक्षिण, दक्षिणी ध्रुव जाने पर वही पारिस्थितिक तंत्र मिलेगा, जिसमें कि उत्तरी गोलार्ध में टैगा forest ecosystem है, लेकिन दक्षिणी गोलार्ध में इसका अभाव है, जिसका कारण है कि दक्षिणी गोलार्ध में इन अक्षांशों के बीच महासागर मिलते हैं, स्थल नहीं मिलते हैं, इसलिए दक्षिण गोलार्ध में टैगा forest ecosystem नहीं मिलता। इस प्रकार से यह रहा स्थलीय ecosystem, जो कि जो कि स्थल पर वनस्पति और जीव समुदाय या बायोम के आधार पर निश्चित किया जाता है। और इसमें एक उल्लेखनीय बात यह है कि यद्यपि हम भूगोल के स्टूडेंट और स्कॉलर एक लाइन द्वारा ग्लोब पर या मानचित्र पर इक्वेटोरियल एवरग्रीन forest ecosystem को सीमांकित कर देते हैं और मानते हैं कि उस लक्ष्मण रेखा के ठीक दक्षिण में तो इक्वेटोरियल एवरग्रीन forest ecosystem है और उस ecosystem का ट्रॉफिक लेवल और फूड पिरामिड अलग है। किससे? उसके उत्तर जो सवाना ग्रासलैंड ecosystem है, क्योंकि सवाना घास क्षेत्र ecosystem में जो पोषण स्तर है, फूड पिरामिड है, उसमें आधार पर घासें मिलेंगी, उनके ऊपर तृणभक्षी मांसाहारी। लेकिन यदि equatorial evergreen rain forest ecosystem का फूड पिरामिड या पोषण स्तर बनाएं तो उसमें निचले स्तर पर सदाबहार वन की प्रजातियां मिलेंगी, उसमें वनस्पति प्रजातियों की विविधता मिलेगी और उसके ऊपर उन पर रहने वाले शाकाहारी जीवों की प्रधानता मिलेगी। इस तरह से इक्वेटोरियल एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट भूमध्य रेखीय सदाबहार वर्षा वन पारिस्थितिक तंत्र का फूड पिरामिड अलग होगा, उसमें ऊर्जा का प्रवाह भी तेज होगा, उसमें जैव भू रसायन चक्र भी तेज होगा, उसमें वाटर सर्कुलेशन और बायोकेमिकल सर्कुलेशन भी तेज होगा। लेकिन उस equatorial evergreen rain forest ecosystem के ठीक उत्तर जाते हैं सवाना ग्रासलैंड ecosystem में, तो उसका पोषण स्तर और उसका फूड पिरामिड इक्वेटोरियल ecosystem से अलग होगा और सवाना में अपेक्षाकृत ऊर्जा का प्रवाह धीमा होगा इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट की अपेक्षा। सवाना में जैव भू रसायन चक्र, रसायन चक्र, जल चक्र सब धीमा होगा। इसका मतलब हम भूगोल के लोग भले ही लाइन खींच दें, लेकिन प्रकृति में लाइन नहीं खींची जा सकती। ये केवल अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से है। वस्तुतः भूमध्य रेखीय सदाबहार पारिस्थितिक तंत्र और सवाना पारिस्थितिक तंत्र के बीच में एक संक्रमण पेटी मिलती है, जिसको इकोटोन, इकोक्लाइन और मिक्टियम कहा जाता है। और यह दोनों पारिस्थितिक तंत्र अर्थात भूमध्य रेखीय सदाबहार पारिस्थितिक तंत्र और सवाना घास क्षेत्र पारिस्थितिक तंत्र आपस में जुड़े होते हैं। कैसे? मान लीजिए कि सवाना सवाना घास क्षेत्र पारिस्थितिक तंत्र का कोई एक हिरन इक्वेटोरियल क्षेत्र में आ गया और वहाँ की कुछ घास या तृण खा लिया और उसका पीछा शेर ने किया। वह घास क्षेत्र की तरफ भागा, शेर उसको खा गया। इसका मतलब कि सवाना घास क्षेत्र पारिस्थितिक तंत्र का एक शाकाहारी भूमध्य रेखीय सदाबहार पारिस्थितिक तंत्र के के घास या तृण को खा लिया। अर्थात ऊर्जा और जैव भू रसायन का प्रवाह भूमध्य रेखीय पारिस्थितिक तंत्र से सवाना पारिस्थितिक तंत्र तरफ गया। लेकिन जब शेर ने, जो कि भूमध्य रेखीय पारिस्थितिक तंत्र का जीव है, शिकार कर उस सवाना घास क्षेत्र के हिरन को खा लिया, इसका मतलब कि सवाना घास क्षेत्र का ऊर्जा प्रवाह, जैव भू रसायन और जल चला आया इक्वेटोरियल में। इसका मतलब कि दोनों के बीच में एक अंतर संबंध है। यह अंतर संबंध जैव भू रसायन चक्र से है और यह ऊर्जा प्रवाह से भी है। इस तरह से यदि आप देखें तो प्रत्येक पारिस्थितिक तंत्र एक दूसरे से अंतर संबंधित है। इसीलिए कभी-कभी आपसे पूछा जाता है कि अर्थ एज एन ecosystem, हमारी पूरी पृथ्वी एक पारिस्थितिक तंत्र के रूप में है, अर्थात यह एक इकाई है और इसमें सूर्य से आने वाली ऊर्जा प्रवाहित होती है एक दिशीय रूप में और जैव भू रसायन चक्र चक्रीय रूप में प्रवाहित होता रहता है। अर्थात हमारी पूरी पृथ्वी एक जीवमंडल है, एक इकाई है और एक पारिस्थितिक तंत्र है। अर्थात उसमें पारिस्थितिक तंत्र के टाइप्स बताने के बाद, ये सब क्लासिफाई करने के बाद पुनः आपको बताना होगा कि ये हमारे, हमारी एक लाइन खींचने से अलग नहीं होते, अपितु एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं। यही नहीं, इक्वेटोरियल एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, भूमध्य रेखीय सदाबहार वर्षा वन पारिस्थितिक तंत्र की ऊर्जा या जैव भू रसायन निश्चित रूप से टुंड्रा क्षेत्र से भी संबंधित होती है। इस क्षेत्र में इक्वेटोरियल पारिस्थितिक तंत्र में किए गए हर काम अंतर संबंधित होते हैं टुंड्रा के पारिस्थितिक तंत्र से, उसके ऊर्जा प्रवाह और जैव भू रसायन चक्र से। इस तरह से हम लोग देखें कि हमारा स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र किस तरह से भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ परिवर्तित होता है। उसका कारण है कि जैव समुदाय में परिवर्तन, बायोटिक रीजन में परिवर्तन, जिसका कारण है जलवायु में परिवर्तन। हाँ, इसमें अभी और गहराई में देखें तो आपको निश्चित रूप से किसी एक क्षेत्र में एक नगरीय क्षेत्र है और उसी के पास में ग्रामीण क्षेत्र है, तो नगर के ऊपर का पारिस्थितिक तंत्र अलग होगा और गांव का पारिस्थितिक तंत्र अलग होगा। गांव के पारिस्थितिक तंत्र में पादप समुदाय, जीव समुदाय अधिक होंगे। वहाँ के ऊपर का वायुमंडलीय पर्यावरण, जलमंडलीय पर्यावरण अपेक्षाकृत अलग हो और महानगरों के ऊपर का पारिस्थितिक तंत्र, जीव समुदाय, वनस्पति समुदाय, ऊर्जा प्रवाह, जैव भू रसायन चक्र सब अलग होंगे। इस तरह से नगरीय पारिस्थितिक तंत्र और ग्रामीण पारिस्थितिक तंत्र में भी एक रेखा खींची जा सकती है, लेकिन वहाँ पर भी संक्रमण मिलेगा। अब हम देखते हैं कि स्थल पर ही पारिस्थितिक तंत्र किस तरह से अलग-अलग होते हैं, विशेष रूप से हाइट के आधार पर। जैसे यह जलवायु पर आधारित थे, लेकिन यहाँ पर रिलीफ बेस्ड ecosystem, उच्चावच आधारित पारिस्थितिक तंत्र। हम लोग अभी तो इक्वेटर से पोल तक जनरल देखें कि किस तरह से पारिस्थितिक तंत्र बदलते हैं, लेकिन यदि किसी एक महाद्वीप को देखें जिसमें रिलीफ को ध्यान में रखें, अर्थात पहाड़, पठार, मैदान, तो निश्चित रूप से ऊंचाई भी वहाँ के वनस्पति समुदाय, वनस्पति विविधता और जैव विविधता को नियंत्रित करती है। इसलिए ऊंचाई पर आधारित पारिस्थितिक तंत्र तीन वर्ग के होते हैं। पहला है माउंटेन ecosystem, पर्वतीय पारिस्थितिक तंत्र, उसके नीचे पठार का पारिस्थितिक तंत्र और सबसे नीचे मैदान का पारिस्थितिक तंत्र। यदि आप पर्वतीय पारिस्थितिक तंत्र का अध्ययन करें तो यहाँ की जलवायु पठार मैदान की अपेक्षा शीतल होगी और वह जलवायु कुछ निश्चित वनस्पति समुदाय को ही वहाँ पर उगने देगी और वह लगभग मुलायम घास या मुलायम लकड़ी वाले वृक्ष होंगे और उन पर आश्रित जीव फरदार होंगे, रोएदार होंगे और इस तरह से यहाँ का पारिस्थितिक तंत्र पठार मैदान की अपेक्षा अलग होगा और सूर्य से आने वाली ऊर्जा का प्रवाह और जैव भू रसायन चक्र भी एक अलग होगा, जो कि पठार और मैदान से भिन्न होगा। हम पठार के पारिस्थितिक तंत्र का अध्ययन करें तो निश्चित रूप से यहाँ पर पतझड़ प्रकार के कटीले वृक्ष मिलेंगे और उन पर आश्रित जीव भी पर्वत के जीवों से अलग होंगे और यहाँ पर मिट्टी की परत पतली होगी, चट्टानें कड़ी होंगी, इसलिए ऊर्जा प्रवाह और जैव भू रसायन चक्र भी यहाँ का अलग होगा। और इसके बाद मैदान में देखें तो यहाँ का पारिस्थितिक तंत्र निश्चित रूप से पर्वत और पठार के पारिस्थितिक तंत्र से अलग होगा। मिट्टी की मोटी उपजाऊ चादर होगी जिस पर बड़े बड़े वृक्ष होंगे, वनस्पति की अधिक प्रजातियां होंगी, जीवों की भी अधिक प्रजातियां होंगी, जंगल मिलेंगे और यहाँ पर ऊर्जा का प्रवाह भी तेज होगा इन पर्वतीय और पठारी पारिस्थितिक तंत्र की अपेक्षा, और यहाँ पर जैव भू रसायन चक्र भी तेज होगा। लेकिन हाँ, इन तीनों के बीच में भी एक लाइन नहीं खींच सकते हैं, इनके बीच में भी एक संक्रमण होगा, संक्रमणीय पारिस्थितिक तंत्र होगा। इस तरह से यह ऊंचाई के अनुसार पारिस्थितिक तंत्र का वर्गीकरण है। अब हम जल राशियों में देखते हैं, वहाँ भी वनस्पति की प्रजातियाँ और उन पर रहने वाले जीवों की प्रजातियाँ होती हैं, ऊर्जा का प्रवाह भी होता है और जैव भू रसायन चक्र और रसायन चक्र भी चलता है। आइए हम जल में देखते हैं। aquatic ecosystem में पहला है पॉन्ड ecosystem. यह जल स्थल पर ही मिलता है, तालाब होते हैं, बंद होते हैं, जिसमें शैवाल, घासें घासें और उन पर निर्भर रहने वाली मछलियाँ और अन्य जीव मिलते हैं। इनमें भी ऊर्जा का प्रवाह और जैव भू रसायन चक्र चलता है और यह एक तरह से स्थलाबद्ध जलीय पारिस्थितिक तंत्र होता है। इसी तरह से आपका लेक ecosystem, झील पारिस्थितिक तंत्र है। बंद झीलें भी होती हैं, खुली झीलें भी होती हैं, जिसमें मिलने वाले जैव समुदाय या जिन पर मिलने वाले फाइटोप्लैंक्टन, समुद्री घासें, समुद्री वनस्पतियां और उन पर आश्रित रहने वाले जू प्लैंकटन मिलते हैं। और इस तरह से यह भी एक आत्मनिर्भर पारिस्थितिक तंत्र, जलीय पारिस्थितिक तंत्र होता है। इसके बाद रिवर ecosystem, यह भी स्थल के अंदर लंबे धारा में प्रवाहित होने वाली नदियों में मिलने वाला एक पारिस्थितिक तंत्र है और नदियों का जल मीठा होता है, शुद्ध होता है, इसलिए इसमें मिलने वाली घास और शैवाल और उन पर आश्रित विभिन्न प्रकार के जलीय जंतु एक अलग प्रकार के पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करते हैं। अब आइए हम लोग समुद्री जल में, ये है सी ecosystem, समुद्री पारिस्थितिक तंत्र। समुद्र का अर्थ होता है जल का वह क्षेत्र जो स्थल के पास रहे, जैसे जापान सी, जापान सागर, China sea, Caribbean sea, Mediterranean sea इत्यादि। और इनका वाटर, इनका जल अपेक्षाकृत सलाइन होता है, इसलिए यहाँ पर मिलने वाले फाइटो और जू एक एक अलग प्रकार के पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करते हैं। और अगला होता है ये आपका डीप ओशन या डीप वाटर ecosystem, गहरे जल के पारिस्थितिक तंत्र, अर्थात महासागर के पारिस्थितिक तंत्र। और महासागर के पारिस्थितिक तंत्र को भी हम पुनः कई भागों में बांट सकते हैं। एक जैसे महाद्वीपीय मग्न तट का पारिस्थितिक तंत्र, महाद्वीपीय मग्न ढाल का और गहरे मैदान का या गहरे समुद्री नितल का। और इसमें हम लोग ओशन बॉटम डिपॉजिट में सीखे थे कि विभिन्न प्रकार के वनस्पति समुदाय और जीव समुदाय जैसे रेडियोलेरियन, ग्लोबिजेरिना इत्यादि पाए जाते हैं। इस प्रकार से यह पारिस्थितिक तंत्र जलीय पारिस्थितिक तंत्र है। लेकिन जैसे हम लोगों ने सीखा कि स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र एक लाइन से अलग नहीं किए जा सकते, बल्कि उनके बीच एक संक्रमण पेटी होती है जिसको इकोटोन, मिक्टियम और इकोक्लाइन कहा जाता है। उसी तरह से जलीय पारिस्थितिक तंत्र और स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र को भी अलग नहीं किया जा सकता। उदाहरण के लिए, जब किसी प्लेन से कोई नदी किसी समुद्र में गिर रही है, डेल्टा के पास कुछ ऐसी वनस्पति और जीव मिलते हैं जो कि जलीय और स्थलीय दोनों हो सकते हैं। कुछ जंतु ऐसे होते हैं जो उभयचर होते हैं, वह स्थल पर भी रह लेते हैं, जल में भी रह लेते हैं, जैसे मगरमच्छ, जैसे मेढक। तो वह समुद्र में रहने वाला जीव कभी-कभी स्थल पर आकर स्थलीय कीट पतंगों को खाकर पुनः समुद्र में चला जाता है। इस तरह से स्थल की घासों को खाने वाले कुछ समुद्री जीव बाहर निकल आते हैं। इसका मतलब कि ऊर्जा का प्रवाह और जैव रसायन चक्र जो स्थल पर कोष्ठ पर होना चाहिए, वह जीवों के द्वारा पहुंच जाता है महासागरों में, समुद्र में। और इस तरह से जीवों का जो जैव भू रसायन है वह चला आता है स्थल पर, क्योंकि स्थल पर रहने वाले कुछ जीव समुद्री जीवों का इंतजार करते हैं, आते ही उनको खा जाते हैं। इसका मतलब कि स्थलीय और जलीय पारिस्थितिक तंत्र भी अलग नहीं है, बल्कि एक दूसरे से संबंधित हैं। ये रहा हमारा ecosystem का प्रकार, टाइप, जिसमें कि हम लोगों ने मोटे तौर पर स्थलीय और जलीय में बांटा, और स्थलीय में भी जलवायु या वनस्पति समुदाय के अनुसार और उच्चावच के अनुसार, और जलीय में उनके मीठे जल और खारे जल के अनुसार। इस प्रकार को समझने के पश्चात आपको इस चीज़ की तैयारी कर लेना चाहिए कि इस पर यूपीएससी प्रश्न कैसा पूछ सकती है। किसी एक पारिस्थितिक तंत्र के संरचना, प्रक्रम और अवस्था पर भी प्रश्न पूछा जा सकता है। वह चाहे भूमध्य रेखीय क्षेत्र का पारिस्थितिक तंत्र हो, चाहे मेड चाहे मेडिटेरेनियन ecosystem हो, चाहे टुंड्रा ecosystem हो। इस चीज़ को अलग अलग तैयार करने के पश्चात फिर आपको रेडी रहना होगा कि पर्वतीय पारिस्थितिक तंत्र पर अलग से प्रश्न पूछा जा सकता है, पठार पर अलग से। और स्पेशल रूप से वर्ल्ड में पर्वतीय पारिस्थितिक तंत्र की विशेषता बताइए और उनका वितरण बताइए। और इसी तरह से आपसे जलीय पारिस्थितिक तंत्र पर भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। लेकिन अधिक संभावना है कि पूरा पूरा बायोस्फीयर, पूरा जीवमंडल हमारा एक पारिस्थितिक तंत्र है, ऐसा प्रश्न बन सकता है। या ऐसा प्रश्न बन सकता है कि अर्थ एज एन ecosystem, हमारी पूरी पृथ्वी ही एक पारिस्थितिक तंत्र है। तो इस तरह से प्रश्न विभिन्न रूपों में पूछे जा सकते हैं। हाँ, आज जो एक नया पैटर्न चला है प्रश्न पूछे जाने का, तो उसमें आपको ध्यान देना होगा कि किसी एक पारिस्थितिक तंत्र पर यदि प्रश्न पूछा जाएगा तो वहाँ पर होने वाली मानवीय क्रियाओं से जोड़कर प्रश्न होगा। इसलिए मानव हर जगह पहुँच गया है, हर पारिस्थितिक तंत्र में हस्तक्षेप कर रहा है। इसलिए एक जो पारिस्थितिकी असंतुलन की घटना हो रही है उसी से संबद्ध करके ही आप तैयार करेंगे, वो चाहे इक्वेटोरियल ecosystem हो, चाहे हॉट डेजर्ट ecosystem हो, चाहे वो अर्थ एज एन ecosystem हो। इस तरह से ecosystem एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, विशेष रूप से मानव हस्तक मानव हस्तक्षेप की दृष्टिकोण से।